मित्रों, क्या आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं? यदि हाँ तो इन नंबर्स पर आप तुरंत कॉल करें और पता करें कि Astro Pathshala में कौन सा कोर्स इस समय चल रहा है और कौन सा आने वाला है। नमस्कार मित्रों, Astro Pathshala यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
नमस्कार रचना जी, आपको और हमारे सभी दर्शक गणों को मकर संक्रांति की शुभकामना।
नमस्कार उर्मी जी, हमारे सभी मित्रगणों को और देखने वालों को सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएँ।
आज हम शुरुआत करते हैं आपसे यही पूछते हुए कि सूर्य जो हमारे आत्मा के कारक है और सौर मंडल के राजा माने जाते हैं, उनका आज दक्षिणायन से वो उत्तरायण की ओर चलते हैं, तो क्या महत्व है ज्योतिष के विद्यार्थियों के लिए मकर संक्रांति का?
देखिए, जब ये सूर्य दक्षिणायन में होते हैं तो चार महीने के लिए हम ऐसा मानते हैं कि हमारे सब शुभ कार्य हम थोड़े से नहीं करते हैं। और जब स्पेशली जब सूर्य हमारे अभी जब जैसे गए हैं धनु राशि से, तो धनु राशि में एक महीने तक तो इसको मल मात्र मल महीना माना जाता है। और इस मल महीने में कुछ भी हम शुभ कार्य पूजा पाठ के अलावा कुछ हम वैवाहिक कार्य या मांगलिक कार्य नहीं करते हैं। तो जब आज सूर्य मकर में आए हैं तो आज से हमारे मांगलिक कार्य सब शुरू होंगे। और दूसरी बात एक ये हो जाती है, जब ये दक्षिणायन चलते हैं तो सर्दी की शुरुआत आरंभ होती है, और अब जब ये उत्तरायण चले हैं तो अब ये सर्दी का अंत आरंभ हुआ है। इसी समय में बहुत सारे हिंदू धर्म के त्योहार माने आए जाते हैं, और बल्कि हर प्रदेश में भारत के जो अलग-अलग त्योहार हैं वो अब एक तरह से शुरुआत दोबारा से उनकी होने लगती है। ये एक बहुत मांगलिक योजन भी इसको माना जाता है, उत्तरायण दक्षिणायन से जब ये उत्तरायण में अब आप आए हैं।
तो आज इसी संदर्भ में मैं एक और प्रश्न पूछना चाहती हूँ।
हाँ जी।
काफी जातकों में हम देखते हैं सूर्य जो है लग्न में ही उपस्थित होते हैं,
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ज्योतिष में इसका क्या Significance है?
<laughs> देखिए, इसमें दो चीजें आ गई। एक तो आपने कहा सूर्य और एक आ गया लगन। तो सूर्य, जैसे आपने अभी कहा, सूर्य बहुत इंपॉर्टेंट है, सूर्य राजा है, सौरमंडल के भी राजा हैं। और हमारी जो लगन है वो एक व्यक्ति की सोच दिखाती है हमारे कुंडली में। तो अब आप देखिए कि अगर कुंडली में या व्यक्ति के मस्तिष्क में राजा की सोच आ जाएगी तो वो किस तरह से व्यवहार करेगा, उसकी सोच किस तरह से होगी। तो ये एक अगर सूर्य लगन में आ जाते हैं तो व्यक्ति का मतलब I would say उसका पूरा व्यवहार बदल जाता है, उसकी सोच बदल जाती है, उसकी सोच एक राजा वाली हो जाती है। तो this is a very important aspect. मैं थोड़ा डिटेल में बताती हूँ। जैसे अगर सूर्य लगन में आ जाए तो आ, क्या होगा कि पहली बात तो व्यक्ति थोड़ा ईगोइस्टिक हो जाता है, क्योंकि वो राजा की जैसे अपने आप को सोचने लगता है, वो किसी की बात को ज्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देता और वो चाहता है कि हर बात मेरी बात मानी जाए। सेकेंडली, एक बहुत अच्छी बात इसमें ये आती है कि सूर्य हमारे पालन करता है, उन्हीं से सृष्टि चलती है, धरती पे जनजीवन है। तो उस व्यक्ति में पालक के गुण बहुत आ जाते हैं, वो एक गिवर हो जाता है कि मैं जितना जिसको दे सकूं तो उसकी मैं मदद करूं, उससे मैं हेल्प करूं, किसी भी तरह से उसके साथ संबंध करूं। लेकिन क्योंकि वो राजा है तो इसलिए वो ज्यादा प्रजा से तो घुलेगा मिलेगा नहीं। ऐसा व्यक्ति अपना एक डिस्टेंस भी मेंटेन करता है। उसके मित्रगण बहुत होंगे, लेकिन जिनसे वो आत्मीय है तो उनकी संख्या आप देखेंगे कि बहुत कम होगी। एक उसमें बस एक ड्रॉबैक आ जाता है कि राजा को चापलूसों कार्य से घिरा रहता है, तो ऐसे व्यक्ति की आप थोड़ी सी भी प्रेस करें, चापलूसी करें, तो उसको बहुत पसंद आती है। और सूर्य क्योंकि लगन में बैठे हैं तो व्यक्ति में ऊर्जा का लेवल बहुत अच्छा होता है, उसकी एनर्जी कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, उसका एक प्रकाशवान व्यक्तित्व होता है। वो कहीं भी जाएगा तो आप उसकी एंट्री को निगेट नहीं कर सकते कि भी कौन आ गया नहीं आ गया, वो अपनी प्रेजेंस अपने आप ही बना लेगा। तो आर्थिक दृष्टि से भी क्योंकि वो राजा है तो वो अपनी मेहनत के बल पर अपने आप को दूसरों से ऊंचा उठा ही लेगा। तो you can summarise कि भी पॉजिटिव भी बहुत है, नेगेटिव तो एक दो चीजें ही कही जाएंगी इसमें।
I think उनकी सेहत के बारे में भी आप कुछ बताना चाहें।
हाँ जी, सेहत भी बिल्कुल परफेक्टली ऑल राइट रहेगी, क्योंकि सूर्य तो है हमारे जीवन दाता है और सूर्य हमारी एक विरोध मतलब बीमारियों से लड़ने की शक्ति जो हमें आती है वो सूर्य से आती है। तो अगर आपकी लगन में ही सूर्य है तो आपको कम बीमारियां अटैक करेंगी, और अगर करेंगी भी तो आपको उनको मतलब आप आसानी से झेल जाएंगे। एंड सूर्य आपने देखा ना बहुत डिसिप्लिन है, हम लोग उठना देर से आएंगे पर सूर्य महाराज जी आ जाएंगे।
तो डिसिप्लिन लाइफ होने की वजह से भी उस व्यक्तियों को बीमारियों से काफी कुछ मुक्ति मिलेगी।
Now, will this hold true for every um, ascendant? मतलब बारह राशियां हैं जो लग्न में हो सकती हैं। अब बारह राशियों में कितना डिफरेंस आएगा?
उनमें से देखिए बेसिक स्वभाव तो व्यक्ति का ऐसा ही रहेगा, लेकिन सूर्य का जो फल आएगा, मतलब सूर्य जिस भाव में आ, स्वामी है, जिस भाव का, और उस भाव का स्वामी होकर वो लगन में बैठा है, तो उस भाव के फल तो उसको देने ही पड़ेंगे। अब आप देखिए, अगर आप बात करें कि भाई वो तुला लगन का है, तुला लगन की अगर हम राशि लेते हैं तो वहां सूर्य हमारे ग्यारहवें भाव के यू नो स्वामी आ जाते हैं और वो लगन में आ जाएंगे। तो ऐसे व्यक्ति का जो जो काम होगा, क्योंकि यहाँ ये बाधीश का रोल प्ले कर रहे हैं सूर्य, तो यहाँ जो भी उसका गवर्नमेंट से कुछ ना कुछ काम होगा उसमें आप देखेंगे कि बाधा आएगी उसको, क्योंकि यहाँ सूर्य बाधीश का रोल प्ले कर रहे हैं। और अगर किसी लगन में, जैसे अगर आप देखें कि हमारी कर्क लगन में वो मार्केश होते हैं, सेकंड हाउस के लॉर्ड होके, स्वामी होके सूर्य मार्केश होंगे, तो जब सूर्य की महादशा आएगी या अंतरदशा आएगी, वहां ये सूर्य अपना मार्केश का रोल जरूर प्ले करेंगे। लगन में होंगे लेकिन मार्केश का रोल प्ले करेंगे, उसको बाधा देंगे, उसको कुछ प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं। तो मतलब अपना तो जो इनका मेन कैरेक्टर है वो तो वो आएगा ही आएगा कि वो सूर्य के व्यक्तित्व वाला आदमी होगा, लेकिन सूर्य के एक भाव के स्वामी के जो कुप्रभाव होंगे वो उस व्यक्ति को उसी अनुसार, लगन अनुसार झेलने पड़ेंगे।
That was very enlightening. Thank you so much, Rachna ji.
Thank you.
It was a pleasure talking to you as usual. आज के लिए आपको नमस्कार।
Thank you, thank you, नमस्कार।